अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लेजी नीचे बेल आइकन उस प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास रहे ये अब सुनते हैं रविवार वरत का था प्राचीन काल में किसी नगर में एक बुढ़िया रहती थी वी प्रतीक रविवार को सुबह उठकर सनान आदी से निवरित हो कर आंगन को गोबर से लीप कर स्वच्छ करती थी उसके बाद सुरे भगवान की पूजा करने के बाद भ भगवान को भूग लगा कर ही स्वैम भूजन करती थी भगवान सुरे देप की किरपा से उसे किसी प्रकार की चिंता वो कश्टन नहीं था दीरे दीरे उसका घर धंधाने से भर रहा था उस बुढ़िया को सुखी होते देख उसकी पडोसंज उससे बुडी तरह जलने अपनी परोसन के आंगन में बंदी गाय का गोबर लाती थी परोसन ने कुछ सोच कर अपनी गाय को घर के भीतर बांध दिया रविवार को गोबर न मिलने से बुढ़िया अपना आंगन नहीं लीप सकी आंगन न लीप पाने के कारण उस बुढ़िया ने सुरे भगवान को भोग नहीं लगाया और उस तिन स्वैम भी भोजन नहीं किया सुर्यास्त होने पर बुढ़िया भोखी प्यासी सो गए इस परकार उसने निरहार वरत किया रात्री में सुर्य भगवान ने उसे सुपन में दर्शन दिये और वरत न करने तथा उने भोग न लगाने का कारण पूछा बुढ़िया ने बहुत ही करुणा स्वर में परोसन के द्वारा घर के अंदर गाय बांधने और गुबर न मिल पाने की बात कही सुर्य भगवान ने अपनी भक्त की परिशानी का कारण जान कर उसके सब दुख दूर करते हुए कहा है माता हम तुमको एक ऐसी गाय देते हैं जो सभी इक्छाएं पूर्ण करती हैं क्योंकि तुम हमेशा रवीवार को पूरा घर गाय के गौबर से लिप कर भोजन बना कर मेरा भोग लगा कर नहीं स्वेम भोजन करती हो इसे मैं बहुत प्रसन हूँ मेरा वरत करड़ने वो कथा सुनने से निर्धन को धन और बाज़न इस्त्री को पुत्र की प्राप्ति होती है सौपन में उस बुढ़िया को ऐसा वर्दान दे कर भगवान सुरे अंतरध्यान हो गए प्रातह काल सुरे देव से पुर्व उस बुढ़िया की आँख खुली तो वे अपने घर के आंगन में सुन्दर गाय और बच्रे को देख कर हैरान हो गई गाय को आंगन में बांद कर उसने जल्दी से उसे चारा लाकर खिलाया परोसन ने उस बुढिया के आंगर में बंधी सुन्दर गाय और बच्रे को देख तो वे उससे और अधिक जलने लगी तभी गाय ने सोनी का गोबर किया गोबर को देखते ही परोसन की आखे फट गई परोसन ने उस बुढिया को आसपास ना पाकर तुरंत उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई तद्था अपनी गाय का गोबर वहार रखाए सोनी की गोबर से परोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई गाई प्रती दिन सुरे उदय से पुर्व सोनी का गोवर किया करती थी और बुढिया के उठने से पहले परोसन उस गोवर को उठा कर ले जाती थी बहुत दिनों तक बुढिया को सोनी के गोवर के बारे में कुछ पता ही नहीं चला बुढिया पहले की तरह हर रविवार को भगवान सुरे देव का व्रत करती रही और कथा सुनती रही लेकिन सुरे भगवान को जब परोसन की चलाकी का पता चला तो उन्होंने तेज आंधी चलाई आंधी का प्रकोप देखकर बुढिया ने गाय को घर के भीतर बांध दिया सुबा उठकर बुढिया के ने सोनी का गोबर देखा उसे बहुत आश्चरे हुआ उस दिन के बाद बुढिया गाय को घर के भीतर बांधने लगी सोने के गोबर से बुढ़िया कुछ ही दिन में बहुत धनी हो गई उस बुढ़िया के धने होनी से परोसन बुरी तरह जलभुन कर राक हो गई जब उसे सोने का गोबर पाने का कोई रास्ता नहीं सुझा तो वे राजा के दरवार में पहुँची और राजा को सारी बात बताई राजा को जब बुढिया के पास सोने की गोबर देने वाली गाई के बारे में पता चला तो उसने अपने सैनिक भेज कर बुढिया की गाई लाने का आदेश दिया सैनिक उस बुढिया के घर पहुँचे उस समय बुढिया सुर्य भगवान को भोग लगा कर स्वेम भोजन गरहन करने वाली थी राजा के सैनिकों ने गाई खोला और अपने साथ महल की ओर ले चले बुढिया ने सैनिक से गाई को न ले जाने की प्रात्ना की बहुत रोई चिल्लाई लेकिन राजा के सैनिक नहीं माने गाई के चले जाने से बुढिया को बहुत दुख हुआ उस दिन उसने कुछ नहीं खाया और सारी रात सुरे भगवान से गाई को पुनाप्राप्त करने हे तो प्रात्ना करने लगी दूसरी और राजा गाई को देखकर राजा बहुत खोस हुआ लेकिन अगले दिन सुबह जैसे ही वे उठा सारा महल गोबर से भरा देखकर घबरा गया उसी रात भगवान सुरे उसके सपने में आये और बोले हे राजन ये गाई व्रिधा को लोटाने में ही तुम्हारा भला है रविवार के व्रत से प्रसन होकर ही उसे ये गाई मैंने दी है सुबह होते ही राजा ने वृधा को महल में बुला कर बहुत से धन के साथ सम्मान सहीत गाय लोटा दी और ख्षमा मांगी इसके बाद राजा ने परोसन को दर्ण दिया इतना करने के बाद राजा के महल से गंदगी दूर हो गई उस दिन राजे में घोशना कराई गई कि सभी इस्तरी परोस रविवार का वरत किया करें रविवार का वरत करने से सभी लोगों के घर धन धाने से भर गए चारो और खुशाली चागई सभी लोगों के शारेरी कश्ट दूर हो गए कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो जीर बताईएगा अगर आप मेरे चैनल पे पहली बारा आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एं सेर करना बिलकुल न भूलना मेरे वीडियो को इन तक देखने के लिए दिल से धन्यवा थैंक्स पूर वाचिं उड़ को आप हो tala आप हुआ है जजंटी सेर की लिए वाचुल सेर के क्यीज़ को उड़का आप मेरे ची से लिए हना आप हाफ है वीब यब